हेलो दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ चावल के आटा से नाश्ता, जो बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी बनेगा। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। अब हम बनाना शुरू करेंगे। बनाने के लिए हमने एक कटोरी चावल का आटा लिया है, इसे एक बड़े बर्तन में डाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। एक चम्मच जीरा डालेंगे। पानी गर्म कर लेंगे। पानी गर्म करके हम आटा गूँथेंगे। अभी पानी ज़्यादा गर्म है, इसलिए हम चम्मच से इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत सॉफ्ट और बहुत क्रंची। अंदर से सॉफ्ट बनेगा और बाहर से क्रंची बनेगा। बिना तेल का नाश्ता है, बहुत कम से कम मसाला में नाश्ता बन जाएगा। और ढेर सारी आज हम सब्जियां भी डालेंगे इस नाश्ता में, सो इसलिए वो हेल्दी है और टेस्टी भी है। आटा को गूंथ करके रख देंगे ढक करके। देखो हमने आटा गूंथ लिया है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके गर्म पानी से हमने चावल का आटा गूंथा है। इस नाश्ता को आप गेहूं के आटा से भी बना सकते हैं। हमने गेहूं के आटा से भी इसे बनाया है, आधा आधा चावल के आटा से। कुछ सब्जियां ली हैं, प्याज, धनिया पत्ती, अदरक, हरी मिर्ची, शिमला मिर्च, टमाटर। इसी नाश्ता में हम डालेंगे ये सब्जियां। जो सब्जियां आपके बच्चों को पसंद हो उसी सब्जियों से ये नाश्ता बनाएं। एक बाउल में डालेंगे शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, अदरक, हरी मिर्ची, हरा धनिया। इसी में डाल लेंगे नमक, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा। इसे मिलाएंगे। ये नाश्ता बहुत जल्दी बन जाता है। अगर सुबह सुबह आपको जल्दी है स्कूल के लिए तो इस नाश्ता को एक बार तो ज़रूर ट्राई करना और बहुत टेस्टी भी बनता है। अब इसमें डालेंगे बेसन। सब्जियों को चिपकने के लिए हम तीन चार चम्मच बेसन डाला है। आप जितना नाश्ता बनाइए उसी हिसाब से बेसन डालना। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक गाढ़ा सा बैटर बनाएंगे। ज़्यादा ना पतला बनाएंगे ना ज़्यादा गाढ़ा बनाएंगे, ऐसा कुछ बैटर बना करके रख लेंगे। अब चावल के आटा को दोबारा अच्छे से मसलेंगे तेल लगा करके, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चिपक रहा था।
अब इसकी मोटी मोटी हम रोटी बनाएँगे, जैसे रोटी बनाते हैं थोड़ी मोटी सी। पहले हाथ से बना लें क्योंकि ज़्यादा चिपक रहा था। इसे मोटा बेलना है रोटी से। अब इसमें जो हमने बेसन और सब्जियों से बनाया है बैटर, उसे फैला देंगे। आप चाहें तो इसमें चटनी या सॉस भी और लगा सकते हैं, जिससे नाश्ता और भी टेस्टी हो गया। इसे अच्छे से फैला देंगे। अब इसे मोड़ देंगे। हमारे इसमें थोड़ा सा जो हमने बैटर फैलाया थोड़ा ज़्यादा हो गया, इसलिए मोड़ने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। प्लेट में तेल लगा लेंगे। उसी को न, उसी प्लेट में हम नाश्ता को स्टीम करेंगे। ये थोड़ा सा बैटर ज़्यादा हो गया था इसलिए वो निकल रहा था। पानी गर्म होने के लिए रख दिया था एक कढ़ाई में। पानी अच्छे से गर्म हो गया है। एक हमने जाली रखी है, जाली ना हो तो आप ढक्कन रख सकते हैं या प्लेट। अब इसे हम 20 मिनट तक स्टीम करेंगे। जब 20 मिनट हो जाएँगे उसके बाद हम ढक्कन निकालेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखो चाकू से हमने देख लिया, ये बिल्कुल नहीं चिपक रहा। एक हमने गेहूँ के आटा का बनाया है क्योंकि बच्चे कह रहे थे हमें गेहूँ के आटा का खाना, एक बोल रहे थे हमें चावल का आटा, इसलिए दोनों की पसंद का मैंने नाश्ता बनाया आज। अब हम लेंगे नारियल। ये कच्चा नारियल रखा था मेरे पास। जब तक नाश्ता ठंडा हो रहा तब तक हम नारियल की चटनी बनाएंगे। मिक्सी के जार में डाल लेंगे नारियल को काट करके। अब इसमें डालेंगे हम हरी मिर्ची, धनिया पत्ती, अदरक, मूंगफली, नमक, जीरा और थोड़ा सा पानी डाल करके चटनी पीस लेंगे। ये चटनी इस नाश्ता के साथ में बहुत अच्छी लगती है। कोई भी नाश्ता के साथ इस चटनी को आप परोस सकते हैं। अब चटनी हमारी बन गई। अब चटनी में लगाएंगे तड़का। नाश्ता भी हमारा ठंडा हो गया। नाश्ता को फ्राई करेंगे क्योंकि ये गेहूं के आटा का नाश्ता है तो इसलिए इसे फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। इसे क्रिस्पी होने तक हम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। उसके बाद इसे काट लें इसकी पीस।
आज मैंने दोनों बच्चों के पसंद का नाश्ता बनाया है, एक का गेहूँ के आटा का और एक का चावल के आटा का, एक साथ दोनों को बना दिया है। इसे क्रिस्पी गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। ऐसे ही सभी नाश्ता को फ्राई कर लेंगे। चावल के आटा को भी, जो चावल के आटा का नाश्ता बनाया उसको भी हमने फ्राई कर लिया है। अब एक लेंगे पैन, तड़का पैन, उसमें एक चम्मच तेल लेंगे, उसमें डालेंगे सरसों, कढ़ी पत्ता, लाल मिर्च सूखी, चटनी में तड़का लगाएँगे। चटनी हमारी बनकर तैयार है। अब नाश्ता हमारा ठंडा हो गया है तो उसे भी काट लेंगे। फिर भी थोड़ा सा गर्म है पर इंतज़ार नहीं हो रहा है, इतना ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनता है। तो बच्चे भी परेशान कर रहे थे, जल्दी काटो हमें भी खाना। तो मैंने गर्मा गर्म काट दिया, इसलिए बहुत ज़्यादा अभी गर्म है नाश्ता, फिर भी मैं काट रही हूँ। ये नाश्ता जितना ज़्यादा देखने में अच्छा लगता है उतना ज़्यादा खाने में भी अच्छा लगता है। इस नाश्ता को एक बार तो आप भी ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और आप भी ऐसा नाश्ता ज़रूर बनाइए भरी सब्जियों से, हरी भरी सब्जियों से और बिना तेल का नाश्ता है ये। ये गेहूँ के आटा का नाश्ता है, इसे भी हमने फ्राई कर लिया था। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। दोनों नाश्ता हमारे बनकर तैयार हैं। साथ ही बनाई है हमने नारियल की चटनी। चटपटा टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।